Hey guys, this is Mukesh Well, today in this video we are going to learn these types of sentences as you can see on the screen, however let me tell you and in this video we are going to discuss about more than two advanced English structures, so let's know about it, first of all we are going to talk about the first types of sentences देखते ही देखते दस बजज गए, हसते ही हसते वो रो पड़ी, पढ़ते ही पढ़ते तुम सो गए, second types of sentences ऐसा अकसर होता है कि मुझे ही sorry काना पढ़ता है, ऐसा अकसर होता है कि मैं उससे मिलने रात को जाता हूँ, well dear दोस्तों आईए सबसे पहले बात करते हम लोग पहले तरह के sentence के structure को structure जानेंगे, तभी तो बना पाएंगे और जब समझ में आएगा तो मज़ा आएगा, well दोस्तों देखते ही देखते, इसको एंगली से बोलते है, in no time, in no time, और sentence जिस भी tense में होगा, उसको उसमें बना देंगे, अगर simple sentence रहेगा, तो simple तरीके से बनाए जाए तो सही है, आईए हम लोग पहले sentence को लेते हैं, देखते ही देखते, दस बज गए, अब देखिए, जब भी हम लोग time बताना होता है न, तो उसके लिए it का use करते है, यदि past time बताएंगे तो it was लगेगा, यदि present में बताएंगे तो it is लगेगा, यदि पास्ट के बारें ब सबस्क्राइब या हसते हसते, पढ़ते ही पढ़ते, या पढ़ते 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 जब दो वर्ब एक साथ आए तो उसको बनाते है, वाइल प्लस वर्ब का चौथा form लगा देंगे, आएंजी form लगा देंगे, जरन फॉम लगा देंगे, तो यह बन जाएगा, पहले हम लिए से बनाते हैं संटेंज को बनाने के लिए हम लोग करते हैं सब्जेक्ट प्लस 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 वर्म का फॉर्म लगेगा उसके बाद क्या करेंगे whilst भी फोर लगा देंगे इस sentence को बनाते हसते ही हसते वो रो पड़ी आईये मोग second type के sentence को देखते हैं ऐसा अकसर होता है कि इसको को इंगली से बोलते हैं इटस ओफन दे केश इसा अकसर होता है कि इसको इंगली से बोलते हैं उसके बाद संटेंस जिस भी टेंस में तो बनाने के बनाने के लिए हम लोग यूच करते हैं subject plus has to या have to plus verb का first form से बनाएंगे आइए पहले sentence को बनाते हैं ऐसा अक्सर होता है कि मुझे sorry काना पड़ता है it's often the case ऐसा अक्सर होता है क्या बोलेंगे it's often the case उसके बाद मुझे sorry काना पड़ता है I have to say sorry I have to say sorry I have to say sorry ठीक है आई बोलते हैं, ऐसा अक्सर होता है कि वो मेरे सपनों में आती है वो मेरे सपनों में या परजेन इंडिफनी टेंस का संटेंज इसका structure क्या दा subject plus B1 या B5 plus object, he see it नाम singular noun के साथ B5 लगेगा, I, we, you, they plural के साथ B1 लगेगा, इसको कैसे बोलेंगे, it's often the case, she comes in my dream, मैं उससे मिलने रात को जाता हूं यह भी परजेन इंडेफनी टेंस का संटेंस है इट्स ऑफन दे केस आई गो टू मिट हर एट नाइट यदि लड़की रहेगी तो हर लगा देंगे लड़का रहेगा तो हम लगा देंगे चलिए हम लोग मैंने हम बोला बात में हर बोला चल को सब्सक्राइब कर दें और सब्सक्राइब कर दें अर्टर पर एक बैल कंदी ग्रागा उसको भीट कर ले ताकि मेरा हरेक लेटेस वीडियो को नोडिफिकेशन बिलकुल टाइम पर मिलती रहे और आप डेली कमाल के इंगलिस एस्टेक्चर सिख सके और नयने वर्ट सिख सके थैंक्स पर वाचिंग वीडियो प्रेंट